हेलो दोस्तों, स्वागत है हमारे एक और नए ब्लॉग में। आज हम जा रहे हैं माघ मेला देखने prayagraj. सुनने में आया है वहाँ पर अयोध्या की तरह एक पंडाल बना हुआ है श्री रामचंद्र जी का। आइए आप लोगों को चलते हैं वहाँ का पंडाल दिखाते हैं। बहुत ही भव्य पंडाल बना जी।
तो दोस्तों अभी हम रास्ते में हैं, जा रहे हैं धीरे धीरे माघ मेला। देखते ही देखते हम पहुंच जाते हैं। देख सकते हैं सामने लिखा भी हुआ है माघ मेला। आइए चलते हैं हम अंदर। जैसे ही आप अंदर पहुंचेंगे आपको ढेर सारे कपड़े की दुकान दिख जाएगी। अगर आपको यहाँ पर कपड़ा लेना है तो मेले में आ सकते हैं। बगल में जूते की दुकान भी मिल जाएंगी अच्छे अच्छे और सही रेट में आपको लोवर, टी शर्ट हर चीज़ मिल जाएगी। सामने हमने देखा तो इसरो वाला जो है पंडाल बना हुआ था जो देखने में बहुत भव्य लग रहा था। आइए आप लोगों को ले चलते हैं, पास से दिखाते हैं। देख सकते हैं पास ले जाने से कितना प्यारा लग रहा है। ऊपर से तिरंगा लहर रहा है और ही देखने में खूबसूरत लग रहा है। लोग यहाँ पर आके फ़ोटो खिंचा रहे थे, हम लोग भी पहुंचकर यहाँ पर फ़ोटो खिंचाते हैं। इसी मंदिर के बगल में राम मंदिर पंडाल है। आइए आप लोगों को वहाँ ले चलते हैं जहाँ आज हम वीडियो बनाने आए हैं। देख सकते हैं कितना प्यारा लग रहा है बाहर से देखने में। अभी हम आप लोगों को अंदर भी लेकर चलेंगे तो वीडियो में बने रहिएगा, भागिएगा मत, क्योंकि बाहर से जब इतना प्यारा है तो आप खुद कल्पना करिए कि अंदर से देखने में कितना ज़्यादा खूबसूरत होगा यह राम मंदिर पंडाल जो prayagraj में लगा हुआ है। अगर आपको देखना है तो माघ मेले के अंदर आइए और मेले के अंदर ये पंडाल आपको दिख जाएगा जो देखने में बहुत भव्य है। बाहर आप फ़ोटो भी खिंचा सकते हैं और अयोध्या जाने के बजाय अगर, अगर आप इलाहाबाद में ही दर्शन करना चाहते हैं तो कुछ उस तरह से अनुभव आपको मिलेगा। यहाँ पे मिल रहा था टिकट, हम भी सोचते हैं पहले चलें टिकट लें, उससे पहले यहाँ पर आपको जूता उतारना पड़ेगा। हम भी आकर यहाँ पर जूता उतार देते हैं। जूता उतारने के बाद हम जा रहे हैं टिकट लेने, लेकिन पहले से वहाँ पर भीड़ लगी हुई थी, कुछ लोग टिकट ले रहे थे। उसके बाद हमारा नंबर आएगा, हमारा नंबर आ जाता है, फिर हम भी जाते हैं टिकट लेते हैं। अब चलते हैं आप लोगों को अंदर लेकर। ये है गेट अभी जिससे हम अंदर होने वाले हैं। आइए चलते हैं अंदर, देखते हैं कैसा है अंदर का नज़ारा। अंदर घुसते ही देखने में बहुत ही प्यारा लग रहा था, लाइट लगी हुई थी। तो दोस्तों आइए धीरे धीरे चलते हैं आगे। उससे पहले अगर आप श्री राम जी के भक्त हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, क्योंकि बहुत ही मेहनत करके आप लोगों को अब जा रहे हैं हम भगवान श्री राम जी का दर्शन करवाने। तो दर्शन करने से पहले एक बार आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। देख सकते हैं बाहर निकलने का गेट है और अंदर घुसने का दूसरा गेट है। सबसे पहले हम सेल्फी लेते हैं यहाँ पर और फिर धीरे से चलते हैं आप लोगों को दर्शन करवाने। अब धीरे धीरे हम पहुँच रहे हैं श्री रामचंद्र जी के पास में और आप लोगों को अब करवाएंगे दर्शन। देख सकते हैं अभी तो भीड़ काफ़ी कम है, लेकिन रात में यहाँ पर भीड़ ज़्यादा देखने को मिलती है। जैसे ही आप पहुँचेंगे सबसे पहले आपको तीन मूर्ति देखने को मिलेगी, राम, लक्ष्मण और सीता जी। बगल में कोई और है, शायद हनुमान जी हैं, हनुमान जी ही हैं। और उसके बगल में जस्ट मेन मूर्ति रखी हुई है श्री राम जी का। आइए आप लोगों को करवाते हैं दर्शन। यहाँ पर बैठे मिलेंगे आप लोगों को पंडित बाबा और पीछे देख सकते हैं जस्ट श्री राम भगवान जी की मूर्ति रखी हुई है, जिस तरह से अयोध्या में रखी हुई है। जहाँ राम रहते हैं वहीं पर हनुमान जी भी रहते हैं। तो बगल में हमको हनुमान जी की मूर्ति भी देखने को मिली, जो देखने में बहुत ही प्यारा लग रहा था।
तो दोस्तों हम बगल में थोड़ा और देखते हैं तो लोग यहाँ पर फ़ोटो खींच रहे थे, तो हमने भी सोचा चलो हम भी एक सेल्फी ले लेते हैं। तो हमने भी हनुमान जी के साथ एक सेल्फी लिया। उसके बाद हम देखते हैं कि बगल में जो है पंडित बाबा सबको टीका लगा रहे थे। अगर आपको टीका लगवाना हो, प्रसाद खाना हो तो अंदर आपको मिल जाएगा। फिर धीरे धीरे हम आगे बढ़ते हैं। उससे पहले दोस्तों आप लोगों से इतना कहना चाहते हैं कि बहुत ही मेहनत लगता है एक वीडियो को बनाने में, इसलिए आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दें। दोस्त देख सकते हैं कितना प्यारा लग रहा है लाइट, सोचिए रात में कितना ज़्यादा प्यारा लगेगा। अब हम थक चुके हैं दोस्तों, जा रहे हैं बाहर। अगर आप श्री रामचंद्र जी के भक्त हैं तो कमेंट में जय श्री राम ज़रूर लिखें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। बहुत बहुत धन्यवाद।